Hello students, welcome back to this channel Dinesh sir live study. आप मेरे साथ सीख रहे हो angle and its measurement chapter number one maths one का एक्सरसाइज 1.1। ये जो चैप्टर है इसका जो क्वेश्चन नंबर 12 तक हमने लास्ट लेक्चर में देख लिया था। फाइनली 13 और 14 दो मेन क्वेश्चन बचे थे। ये लास्ट लेक्चर में ही कर देना चाहिए था, बट ये अपने आप में बड़े बड़े क्वेश्चन है। 13 के अंदर 4 सब क्वेश्चन हैं, इसी तरह से जो 14 क्वेश्चन के अंदर 6 सब क्वेश्चन है, तो मैंने इसको पेंडिंग रखा था, इस लेक्चर में हम कंप्लीट करेंगे। और ये 13 14 होने के बाद जो एक्सरसाइज 1.1 जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो आओ चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 13। अब जो 13 क्वेश्चन है कहता क्या है देखो, find the degree and radian measure of exterior and interior angle of a regular pentagon, hexagon, septagon, octagon. ये होता क्या है देखो, आपको पता है कि अगर कोई शेप है जो इस तरह से जिसमें 3 साइड्स है तो ट्रायंगल बोलते हैं, 4 साइड्स है तो क्वाड्रिलेटरल बोलते हैं। पेंटागन क्या होता है जिसके अंदर इस तरह से 5 साइड्स होती है, ये पेंटागन होता है, 5 साइड्स। हेक्सागोन मतलब क्या होगा कि इस तरह से 6 साइड होती है, okay, you will have 6 side like this. और सेप्टागोन मतलब 7 साइड, ऑक्टागोन मतलब 8 साइड। तो इस तरह से शेप होते हैं, penta 5 side, hexa 6 side, septa 7 side, octa 8 side. सबको कॉमन अगर बोलना है तो आप पॉलीगॉन बोल सकते हो। ओके, अब क्वेश्चन क्या है देखो, find the degree and radian measure, किसका, एक्सटीरियर एंड इंटीरियर एंगल। तो चलो फर्स्ट करते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन है फॉर अ पेंटागॉन। तो आपको मैं डायग्राम के हेल्प से करके बताने वाला हूँ। ये थोड़ा सा मैंने आपको बेसिक बताया था। पेंटागॉन का डायग्राम आपको पता है, मैंने भी यहाँ बताया। वैसे 5 साइड्स वाला एक क्लोज्ड जो है, 5 साइड्स, 1 2 3 4 और 5, समझो इस तरह से मैंने एक क्लोज शेप बनाया, closed figure having 5 sides, pentagon. अब ये जो पेंटागॉन है, पेंटा मतलब 5, गॉन मतलब साइड, 1 2 3 4 5। इसके अंदर हमें एक्सटीरियर एंड इंटीरियर एंगल की वैल्यू फाइंड करना है। ना what is exterior? Exterior मतलब सपोज ये साइड ऐसे इधर आई, ये साइड ऐसे इधर आई, ये साइड ऐसे गया, ये साइड ऐसे गया, और ये साइड जो है जैसे कि देखो ये ऐसे गया और ये ऐसे आया, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो एंगल्स बन रहे हैं आप देखोगे, एक मिनट, जैसे ये, ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल, ये, तो ये जो एंगल्स बन रहे हैं, ये जो एंगल्स बन रहे हैं कैसे किया हमने देखा ना, ऐसे ऐसे हर एक को एक्सटेंड कर दिया, तो ये सब एक्सटीरियर एंगल होता है। क्या होता है? एक्सटीरियर एंगल। और इसके साथ में जो कनेक्टेड है ये इसका इंटीरियर एंगल होगा, इसका इंटीरियर ये होगा, इसका इंटीरियर ये, इसका इंटीरियर ये।
सो, अगर पेंटागन है, पेंटागन मतलब फाइव साइड्स है, तो one two three four five exterior angle और अंदर वन, देखो इसका इंटीरियर ये one two three four five interior angle, interior मतलब अंदर का, एक्सटीरियर मतलब बाहर का। तो इस तरह से अगर पेंटागन है तो फाइव, हेक्सागोन है तो सिक्स, सेप्टागोन सेवन, ऑक्टागोन एट। अगर आपको ये पहला पेंटागन आ गया आप सब कर लोगे। डायग्राम नहीं समझ में आएगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, डायग्राम सिर्फ समझने के लिए एग्जाम में डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर एक वर्ड दिया देखो रेगुलर। रेगुलर मतलब क्या होता है, देखो आपको ट्रायंगल होता है, ट्रायंगल ये होता है, बट इक्विलेटरल ट्रायंगल बोला तो मतलब क्या होता है कि all three sides are equal. Equilateral triangle समबाहु त्रिभुज, इसका मतलब होता है सभी के सभी तीनों साइड जो है वो इक्वल है यानी सेम है। तो जब रेगुलर पॉलीगॉन बोलेंगे, पॉलीगॉन मतलब कि जो फोर से ज़्यादा साइड होती है, फाइव सिक्स सेवन एट, उनको कॉमन में पॉलीगॉन बोलते हैं। बट अगर पता है कि फाइव साइड है तो पेंटागन, सिक्स साइड को हेक्सागोन। तो रेगुलर पॉलीगॉन मतलब क्या है, इसकी सभी की सभी साइड सेम होगी, all sides will be equal. समझ में आ रहा है, all sides will be equal. अभी देखो ये पेंटागन है, पेंटागन फाइव साइड्स है, फाइव के फाइव साइड्स इक्वल होते हैं। और कोई भी रेगुलर पॉलीगॉन होगा तो उसके जो एक्सटीरियर एंगल होते हैं, ये जो एक्सटीरियर एंगल होते हैं उनको प्लस करने पे कितना आता है, 360 degree. Sum of exterior angle, जैसे ये है, ये वाला, ये, ये सारे के सारे जो एक्सटीरियर एंगल है उनको प्लस किया तो 360 आता है। ये एक कंसेप्ट है। दूसरा कंसेप्ट क्या है कि अगर समझो ये एक्सटीरियर एंगल है और ये इंटीरियर है, ये दोनों को ध्यान से देखोगे तो ये क्या होगा, ये लीनियर पेयर एंगल होगा, दोनों दोनों को प्लस करने पर 180 आएगा, बिकॉज ये लोग लीनियर पेयर एंगल है। देखो ये बाहर वाला एक्सटीरियर मतलब बाहर वाला एंगल और इंटीरियर मतलब अंदर वाला एंगल, दोनों एक ही लाइन पर है, तो लीनियर पेयर एंगल दोनों को प्लस किया तो कितना आएगा 180। तो ये कंसेप्ट यूज करेंगे पेंटागन। तो यहाँ पर हम लिखेंगे नंबर ऑफ साइड्स, पेंटागन में number of sides is equal to five. So number of exterior angles, exterior angles जितने साइड्स है उतने ही एक्सटीरियर एंगल होंगे। Okay, measure of, measure of, measure of all exterior angle, पूरे के पूरे जो एक्स, मे, मे, सम ऑफ, ऐसे लिखते हैं सम ऑफ मेजर्स ऑफ, एक मिनट है इसको अच्छे से लिखता हूँ मैं, sum of measures of all exterior angles, okay one minute, sum of measures of, measure यानी माप, sum of measures of all exterior angles is equal to 360 degree, यानी ये, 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 ये जितने भी एक्सटीरियर एंगल है उसका टोटल 360 आता है। अब क्या होगा देखो कि measure of, measure of each exterior angle, each exterior angle, इसका एक फॉर्मूला होता है। क्या फॉर्मूला होता है, 360 degree upon number of side, कितनी साइड्स है वो, ठीक है। ये फॉर्मेट याद रखो, जैसे मैं बता रहा हूँ ना, same step, same step wise, step by step करना। सो 360 degree upon number of side कितना है, पेंटागन है, so number of side 5 ओके, अब 360 डिग्री को 5 से अगर डिवाइड करते तो कितना आएगा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव टू ज़ा सेवेंटी टू डिग्री आया। सो एक एक्सटीरियर एंगल जो है, ये जो एक एक्सटीरियर एंगल है वो 72 डिग्री आया, ठीक है। अभी हमको इंटीरियर एंगल निकालना है, ये इंटीरियर एंगल, अच्छा ये एक, एक एक्सटीरियर एंगल 72 है तो सारे के सारे 72 आएंगे, एक मिल गया मतलब सब मिल गए, बिकॉज ये रेगुलर पेंटागन है, सारे साइड्स भी सेम होंगे, सारे एक्सटीरियर एंगल भी सेम होंगे और अब सारे इंटीरियर भी सेम होंगे। अगर ये 72 है तो ये कितना होगा, देखो दोनों लीनियर पेयर एंगल है तो हम ऐसे लिखेंगे, since exterior, exterior and interior angles are linear pair, linear pair, therefore अब इंटीरियर एंगल निकालो, इंटीरियर एंगल कैसे आएगा, इंटीरियर एंगल तो 180 में से ये माइनस कर दो 72, तो कितना आएगा, 180 में से 72 गया तो 108 डिग्री। तो आपको एक्सटीरियर एंगल मिल गया 72 डिग्री, इंटीरियर एंगल मिल गया 108 डिग्री। क्वेश्चन क्या था, find the degree and radian measure of exterior and interior angle. अब इसका डिग्री मेजर था तो रेडियन भी निकालो, exterior angle, exterior angle, measure of exterior angle ऐसे लिखना इज 72 डिग्री, 72 डिग्री ये, ओके एक्सटीरियर, उसको रेडियन करो, कैसे करोगे, 72 को पाई अपॉन 180 से मल्टीप्लाई करो, रेडियन हो जाएगा। चलो नाइन, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, नाइन टू ज़ा, अब ये फोर, फोर से होगा, फोर टू ज़ा फोर फाइव ज़ा, तो क्या आ गया two pi upon five radian. तो ये एक्सटीरियर एंगल है, okay exterior angle. Now interior angle, interior angle is, देखो क्या था यहाँ पर, interior angle was 108 degree, सो 108 डिग्री, तो क्या करोगे, रेडियन करना है, पाई अपॉन 180 से मल्टीप्लाई करो। अब देखो यहाँ पर कैसे करोगे, फिर से 9 से कर सकते हो, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन टू ज़ा एटीन, फोर थ्री ज़ा फोर फाइव ज़ा, so finally you will get three pi radian, three pi upon five radian, ठीक है। तो अब आपको क्या निकालना था, find the degree and radian measures of exterior and interior angle. तो एक्सटीरियर एंगल का डिग्री मेजर कितना है, 72 डिग्री, एंड इंटीरियर का कितना है, इंटीरियर का 108 डिग्री। और यही दोनों को अगर हम रेडियन में करते हैं तो जो एक्सटीरियर एंगल था, एक्सटीरियर यानी बाहर वाला 72 डिग्री, वो 2 पाई अपॉन 5 रेडियन है, और जो इंटीरियर था जो 108 आया था उसको कन्वर्ट किया तो 3 पाई अपॉन 5 रेडियन आया। तो इस तरह से करना चाहिए। अब ये मैंने सिर्फ बताया, अ, 13 का फर्स्ट पेंटागन, ठीक है। अभी ये सेम क्वेश्चन में हेक्सागन, सेप्टागन, ऑक्टागन है, ये आप खुद से कर सकते हो, नहीं कर पाओगे तो मैं बताता हूँ क्या करना चाहिए। देखो पहले तो आप इसको कॉपी कर लो, ठीक है, इसको कॉपी कर लो पहले, किया, आगे देखो अभी सेम क्वेश्चन हम आगे करते हैं। यहाँ पर ये पेंटागन में फाइव साइड्स थी, अब हेक्सागोन भी ऐसे ही बनेगा। हेक्सागोन कैसे बनेगा? One two three four five six. Okay, इसमें भी ऑल साइड सेम होगी। तो अगर एक एक्सटीरियर एंगल की बात करते हैं तो ये, तो ये एक्सटीरियर एंगल है और ये इंटीरियर एंगल, ये हर जगह पे बनेगा, हम एक ही को कंसिडर करते हैं। सो यहाँ पर अब सेकंड क्वेश्चन है, ये आपने कॉपी कर लिया था, मैं सेकंड बता रहा हूँ। This is what hexagon, आप सब कर लोगे खुद से। ओके, हेक्सागोन तो क्या आएगा देखो, हेक्सागोन नंबर ऑफ साइड्स क्या है फाइव, तो ये हो जाएगी सिक्स, समझे। नंबर ऑफ एक्सटीरियर एंगल सिक्स, यानी सिक्स साइड है ना, one two three four five six, one angle two three four ऐसे बनेगा। Sum of measures of all exterior angle three sixty. देखो पूरा फॉर्मेट वही है, कुछ नहीं करना है, चेंज मत करो, जो फॉर्मेट है वही है। अभी यहाँ पर ये जो फॉर्मूला, ये भी नंबर ऑफ साइड कितना है सिक्स, तो यहाँ पर आप सिक्स कर दोगे तो ये आंसर चेंज हो जाएगा, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स और सिक्सटी डिग्री आ गया, समझ में आया। फिर ये भी वही रहेगा, यहाँ पर क्या होगा वन एटी माइनस सेवेंटी टू की जगह पे सिक्सटी कर दो, क्या आ गया sixty degree. One eighty minus sixty कितना आएगा वन ट्वेंटी डिग्री हो गया। अब यहाँ पर सिर्फ चेंज करना होगा, जो हम लोग इसको रेडियन डिग्री कर रहे थे, तो ये आपने स्टार्टिंग के ही क्वेश्चन में सीखा था, है ना। कैसे करोगे, ये सिक्सटी डिग्री है, exterior angle is sixty degree, sixty degree यानी sixty into pi upon one eighty radian, तो सिक्सटी थ्री ज़ा one eighty, so pi upon three radian आ गया। इंटीरियर एंगल इज वन ट्वेंटी, सो वन ट्वेंटी को कन्वर्ट करो, one twenty into pi upon one eighty radian, zero zero cancel, six two ज़ा सिक्स थ्री ज़ा, सो टू पाई अपॉन थ्री रेडियन। देखो ये एक्सटीरियर इंटीरियर रेडियन में आया, ये एक्सटीरियर इंटीरियर डिग्रीज में आया। क्या चेंज किया हमने, कुछ नहीं, सिर्फ वैल्यू चेंज की, पूरा फॉर्मेट वही है। यानी अगर आपको ये आ गया, ये आ गया, तो ये दोनों भी आ गया। अभी ये सेप्टागॉन है, ये आप खुद से करोगे और ऑक्टागॉन भी खुद से करोगे। कैसे करना है बताता हूँ। सेप्टागॉन मतलब सेवन साइड, डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर सिर्फ ये करो कि ये जो हेक्सागॉन लिखा था यहाँ सेप्टागॉन करना, नंबर ऑफ साइड सेवन सेवन, ये थ्री सिक्सटी आएगा, ये मत चेंज करना, थ्री सिक्सटी, थ्री सिक्सटी, ये नंबर ऑफ साइड यहाँ पर सेवन कर देना, तो three sixty upon seven, cancel नहीं हुआ तो जो भी वैल्यू आ रहा है वो रखना है। रुको मैं आपको बताता हूँ, इसको कॉपी करो पहले। अगला जो क्वेश्चन है थर्टींथ में थ्री, ये मैं बता देता हूँ, सेम ही है बट यहाँ पर कैंसिल नहीं होगा तो क्या करना, अभी तक कैंसिल हो जा रहा था, तो ये जो डायग्राम है ये चेंज हो जाएगा, सेवन साइड्स आ जाएगी। तो अभी फिलहाल मैं बिना डायग्राम के भी आपको बताता हूँ, डायग्राम की कोई ज़रूरत नहीं है अगर आपको फॉर्मेट पता हो तो। इसमें थर्टीन में जो थ्री है वो क्या है, देखो थ्री वो है सेप्टागॉन। ओके, तो करना क्या है, पूरा फॉर्मेट सेम रहेगा, जैसे ये फॉर्मेट ऐसे ही, number of side seven, number of exterior angle seven, sum of measures of all the exterior angle three sixty degree, Okay, measure of each exterior angle 360 upon number of side. Number of side यानी कितनी भुजाएं यानी बाजू है, साइड है 7, सो 360 डिग्री अपॉन 7 आ गया। अब यहाँ तक तो फिक्स फॉर्मेट था, इसको सॉल्व कैसे करें, 7 से कट नहीं होगा, तो आप रफ में क्या करोगे, 360 को 7 से डिवाइड करो इस तरह से। ओके, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, ओके माइनस वन आया, फिर ये ज़ीरो किया, सेवन वन ज़ा सेवन, डेसिमल में लेके आओ 3, पॉइंट बढ़ाओ 0, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, फिर टू ज़ीरो, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो ये आते जाएगा, ठीक है। तो चलो 51.42 आया, तो आप क्या करोगे, इसको 51.42 ये डिग्री ऐसे लिख दो, कैंसिल नहीं होगा तो पॉइंट में आएगा, चलेगा। ओके, अब exterior angle and interior angle, अब ये कैसे आएगा, इंटीरियर एंगल 180 में से माइनस करोगे किसको, ये जो आया था 51.42, इसको माइनस करो या तो इसको माइनस करो, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई, उससे अच्छा उसको ही करो। तो कैसे करोगे माइनस, ये डिग्री डिग्री है तो पॉइंट के बाद जीरो जीरो टेन में से 2 गया 8, 9 में से 4 गया 5, फिर ये 9 हो गया, 9 में से 1 गया 8, फिर ये 7 हो गया, 7 में से 5 गया तो 2, 128, ओके 130 एंड 50 बराबर, ये 128.58 डिग्री आ गया इंटीरियर एंगल। तो ये सब डेसिमल में आ गए। अभी इसको रेडियन कैसे करेंगे वो देखते हैं। Okay, exterior angle, exterior angle, okay exterior angle क्या था, एक्सटीरियर एंगल ये था, measure of each exterior 360 upon seven या तो ये, तो आप क्या करो ये वाला लो। ओके, क्या था 360 अपॉन सेवन डिग्री इज इक्वल, इसको रेडियन करो, डेसिमल वाले को मत पकड़ो, इसको रेडियन करने के लिए पाई अपॉन वन एटी से मल्टीप्लाई करोगे रेडियन होगा, ये कट जाएगा, देखो ये तो इजीली आ गया, क्या आ गया 2 पाई अपॉन सेवन रेडियन, देखो आ गया ना, इजीली आ गया। अब ये क्या था एक्सटीरियर एंगल, अभी इंटीरियर एंगल को करो, इंटीरियर एंगल ये मैं क्यों बता रहा हूँ, आप खुद से कर सकते थे बट ये डेसिमल का था इसलिए बता रहा हूँ। इंटीरियर एंगल क्या है देखो यहाँ पर 128.58 डिग्री है, उसको इसको कन्वर्ट करने से अच्छा एक काम करते हैं कि, अ, इंटीरियर एंगल इसको करने से अच्छा हम ऐसे करते हैं कि देखो ये कैसे आएगा, 180 माइनस 360 अपॉन सेवन था, 360 अपॉन सेवन ये माइनस करते, देखो ये क्या था 180 माइनस 51.42 था। अगर समझो मैं इसको चाहिए तो यहाँ पर ऐसे भी कर सकता हूँ, 360 डिग्री अपॉन सेवन ऐसे कर देते हैं। हाँ, तो यहाँ पर यही चीज़ क्या हो जाएगी, देखो अगर मुझे करना है तो seven zero six five one two six zero minus three six zero upon seven, तो ये अगर माइनस करोगे जीरो सिक्स में से सिक्स गया जीरो, ट्वेल्व में से थ्री गया तो नाइन, नाइन हंड्रेड अपॉन सेवन, तो इंटीरियर एंगल इतना डिग्री आ रहा है, इतना डिग्री आया, समझ में आ रहा है। और इसको अगर आप डिवाइड करते हो या तो यहाँ से इसको माइनस किया था तो वही आंसर आएगा, सेवन वन ज़ा सेवन, टू आया ट्वेंटी, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सिक्स आया सिक्सटी, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, फोर आया सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, फाइव आया सेवन सेवन ज़ा, इस तरह से समझो डिग्री में आ गया है। तो रेडियन करने के लिए अब क्या करेंगे, देखो अब इसका जो ये डिग्री वैल्यू था ना, इसको उठा लो, नाइन हंड्रेड अपॉन सेवन जो अपॉन में था, डेसिमल वाला नहीं है, इसको रेडियन करो, nine hundred upon seven into pi upon one eighty, तो जीरो जीरो कट हो गया, एटीन वन ज़ा एटीन, एटीन फाइव ज़ा ninety, so you will get five pi, five pi upon seven radian. तो आ गया देखो ये रेडियन वैल्यू आया, ये डिग्री वैल्यू आया। डिग्री को डेसिमल में हमने लाया, बट डेसिमल आने के पहले जो अपॉन वैल्यू था उसका यूज़ करके हमने रेडियन वैल्यू लाया। अब फाइनली एक तो खुद से करो यार, ऑक्टागन खुद से करो, क्या चेंज करोगे, सेम ऐसे ही सब कुछ रहेगा। जहाँ सेप्टागन था फोर्थ क्वेश्चन ऑक्टागन, यहाँ पर सेवन सेवन की जगह एट आएगा, बाकी सब कुछ सेम प्रोसेस सेम, एक आप खुद से कर रहे हो, ठीक है। तो ये थर्टीन क्वेश्चन यहाँ पर फिनिश हुआ। अभी यहाँ पर ये जो वैल्यू था ये मैंने रफ वर्क किया था, ये नहीं करोगे चलेगा, आप रफ वर्क में दिखाना नहीं है यहाँ पर। चलो इसको कॉपी करो, हम लोग करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है हमारा लास्ट क्वेश्चन। अब अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टीन्थ क्वेश्चन ये लास्ट है, लेकिन लास्ट भी अपने आप में बड़ा है। यहाँ पर सिक्स सब क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन एक अलग टाइप का क्वेश्चन है जो घड़ी के ऊपर डिपेंड है। फाइंड द एंगल बिटवीन, क्या लिखा है देखो, hour hand and minute hand in a clock, यानी जो घड़ी होता है उसके अंदर मिनट की सुई और घंटे की सुई के अंदर बीच में जो एंगल आता है वो फाइंड करो। And at a particular time दिया हुआ है टेन पास्ट इलेवन, ग्यारह बज के दस मिनट पे। तो ये समझने के लिए पहले मैं आपको बेसिक कंसेप्ट बताता हूँ घड़ी का। इसके लिए मैं आपके सामने लेके आता हूँ एक घड़ी, क्लॉक। अब ये जो क्लॉक है इसको ध्यान से देखो, इसके अंदर कितने, अ, जो हैंड होते हैं, हैंड मतलब ये होता है हाथ, बट इस घड़ी के अंदर हैंड मतलब ये कांटे, इसको हैंड बोलते हैं। तो ये जो है ये सेकेंड हैंड है, सेकेंड हैंड मतलब जूना पुराना नहीं, इस हैंड का नाम है सेकेंड हैंड। वो अब हम, अब हम जो सम्स में कंसिडर नहीं करने वाले, हम सिर्फ ये दो हैंड देखेंगे, जो बड़ी सुई है मिनट हैंड और ये जो सुई है ये है क्या है, ये आर हैंड, आर हैंड यानी घंटे की सुई, आर हैंड, ओके। इसको हावर भी बोलते हैं, हावर हैंड, आर हैंड ऐसे बोलते हैं प्रोनाउंसिएशन, घंटे की सुई समझो, और ये क्या है मिनट की सुई। तो ये अब इस टाइम पे देखो कितना बज रहा है, यहाँ पर देखोगे तो ग्यारह बजने में दस मिनट बाकी है, यानी, अ, दस बज के पचास मिनट हो गए। तो हमें ऐसा क्वेश्चन पूछेगा कि इस पोजीशन पर ये जो मिनट हैंड है और ये आर हैंड है, इन दोनों के बीच में जो ये एंगल आ रहा है वो कितना, समझ में आ रहा है, ये मिनट हैंड और आर हैंड के बीच का एंगल कितना, तो कैसे फाइंड करेंगे, ये यहाँ पर अब लॉजिक है तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अलग-अलग पोजीशन भी कर सकते हैं। यहाँ से समझो मैं इसका टाइमिंग चेंज करता हूँ। अब समझो कि यहाँ पर इसका टाइम हो गया है बारह बज के बीस मिनट, अरे नहीं ग्यारह बज के बीस मिनट, देख रहे हो ग्यारह बज के बीस मिनट। अब आपको इन दोनों यानी मिनट एंड और आर एंड के बीच में एंगल कितना वो बताना है। अब यहाँ पर क्वेश्चन पहला क्या है, टेन पास्ट इलेवन, इसका मीनिंग समझो, टेन पास्ट इलेवन यानी ग्यारह बज के दस मिनट, उल्टा रहता है इंग्लिश में, टेन पास्ट इलेवन, इलेवन होके पास्ट हो गया है, यानी ग्यारह बज के गया और दस मिनट भी हो गया। सो ग्यारह बज के दस मिनट, चलो यहाँ पर शो करता हूँ मैं आपको घड़ी में क्वेश्चन। तो ये रहा देखो ग्यारह बज के दस मिनट। एट दिस पोजीशन क्या होगा, देखो ये जो आर एंड है वो इलेवन पे है और जो ये मिनट एंड है ये टू पे है। लेकिन अगर समझो एग्जैक्ट ग्यारह बजते हैं, एकदम देखो एग्जैक्ट ग्यारह बजते हैं एट इलेवन, एग्जैक्ट इलेवन, जब एग्जैक्ट इलेवन होगा तब ये जो आर एंड है एग्जैक्ट इलेवन पे होगा और ये मिनट एंड ट्वेल्व पे होगा तब ये एग्जैक्ट इलेवन पे होगा। लेकिन जैसे जैसे ये मिनट की सुई घूमती है, देखो ये सेकंड की सुई घूम रही है, ये मिनट की भी सुई घूमती है, ये सेकंड की सुई जो है ये एक राउंड मारेगी ऐसे, यहाँ से एक राउंड, तो फिर ये थोड़ा सा घूमेगा एक मिनट, सिक्सटी सेकेंड मतलब वन मिनट, ओके। और ये मिनट की सुई जब एक पूरा राउंड मारेगा तो इसका एक घंटा हो जाएगा, इलेवन से ट्वेल्व बज जाएगा। बेसिक पता है ना। अब हम लोगों को देखो ये एग्जैक्ट इलेवन पे है जब ये ट्वेल्व पर है, मतलब ग्यारह बज गए। लेकिन जब ग्यारह बज के दस मिनट होगा, चलो मैं दस मिनट करता हूँ इसमें पीछे से, हाँ। अब क्या होगा देखो ये जो एग्जैक्ट इलेवन पे नहीं है, ये थोड़ा सा शिफ्ट हो गया, इलेवन से थोड़ा सा आगे चला गया। अब कितना आगे गया वो पता लगाना पड़ेगा। दूसरी बात, अभी देखो ये जो है, अभी मैं यहाँ पर इसको ये करता हूँ, मिनट हैंड को ध्यान से देखो, ये ट्वेल्व पर है, ट्वेल्व से लेके देखो अगर ये मिनट हैंड इस तरह से गोल घूमता है, जैसे ये सेकंड वाला घूम रहा है इस तरह से गोल घूमता है, ऐसे घूम के एक राउंड मारेगा तो एक सर्कल फॉर्म होता है। और कोई भी ऐसे, कोई भी इनिशियल आर्म या टर्मिनल आर्म अगर गोल घूम के एक राउंड मारता है, कंप्लीट रोटेशन करता है, तो कितने डिग्री का एंगल होता है, थ्री सिक्सटी डिग्री का। यानी ये जो कांटा है अगर घूम के पूरा आ जाएगा तो थ्री सिक्सटी डिग्री लगेगा। इसका मतलब ये ट्वेल्व से वन पे अगर आता है तो कितने डिग्री का एंगल ट्रेस करेगा, देखो हाँ, ट्वेल्व से one, two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, twelve partition है, पूरा एक राउंड मारने पर थ्री सिक्सटी डिग्री लगता है। समझने की कोशिश करो मैं क्या बता रहा हूँ। Full one round, full round, one round मतलब three sixty degree in one complete rotation. लेकिन अगर ये समझो यहाँ से वन पर आ गया, ट्वेल्व से वन पर आ गया, तो ट्वेल्व और वन के बीच में एंगल कितना, सो ये थ्री सिक्सटी को मैं ट्वेल्व से डिवाइड करता हूँ बिकॉज यहाँ पर ट्वेल्व पार्टीशन है, ओके। तो कितना आएगा, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स और जीरो, थर्टी डिग्री। यानी याद रखो कभी भी ये जो ट्वेल्व और वन है इसके बीच में जो एंगल होता है थर्टी डिग्री का एंगल होता है। वन और टू के बीच में थर्टी डिग्री का एंगल, फिर टू और थ्री के बीच में थर्टी डिग्री का एंगल, और ऐसे करके हर एक के बीच में थर्टी थर्टी होता है। देखो thirty thirty sixty thirty ninety, okay ninety कैसे देखो समझ, समझने की कोशिश करो, वन सेकेंड।
देखो हाँ, अगर समझो मैं आपको बताता हूँ कि बारह बज के पंद्रह मिनट हो गए, देख रहे हो, तो ये ट्वेल्व, ये ट्वेल्व और थ्री के बीच में एग्जैक्ट कितने डिग्री का एंगल है? समझो ये टू और थ्री, ये थर्टी डिग्री, ये थर्टी सिक्सटी और ये थर्टी नाइन्टी। ट्वेल्व और थ्री के बीच में नाइन्टी डिग्री का एंगल है, बट जब सवा बारह बजेगा तो ये ट्वेल्व से थोड़ा आगे भी चला गया है, तो अब ये एग्जैक्ट नाइन्टी नहीं है। समझ में आ रहा है? यानी अगर आपको बोला जाएगा कि ये थ्री और सिक्स के बीच में एंगल कितना, तो यहाँ से thirty, thirty sixty, thirty ninety. अगर आपको बोलेंगे थ्री और एट के बीच का एंगल कितना होगा, thirty, thirty sixty, thirty ninety, thirty one twenty, thirty one fifty, यानी यहाँ से यहाँ तक वन फिफ्टी, यानी एक मार्क का मतलब थर्टी डिग्री आपको समझना है। पहले तो ये दिमाग में फिट कर लो। अब देखो ये ट्वेल्व, ट्वेल्व से वन के बीच में, ये ट्वेल्व है, ये वन है, ट्वेल्व से वन के बीच में कितने पार्टीशन देखो, one two three four five, one two three four five, ये है। तो अगर यहाँ से यहाँ तक थर्टी डिग्री का एंगल होता है टोटल थर्टी डिग्री, तो ये वन मार्किंग कितना होगा, तो ये देखो one two three four five parts है, तो ये थर्टी को फाइव से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, यानी सिक्स डिग्री। तो यहाँ से यहाँ तक जो ये है ये सिक्स डिग्री है, यानी ये ट्वेल्व के बाद जो पहला डॉट है, फर्स्ट डॉट आफ्टर ट्वेल्व, वो सिक्स डिग्री है, दूसरा डॉट सिक्स डिग्री। तो ऐसे ट्वेल्व से लेके वन तक फाइव पार्टीशन है, तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी डिग्री। समझ में आ रहा है? इसके ट्वेल्व से लेके वन तक थर्टी डिग्री है, वन से टू तक थर्टी डिग्री है, लेकिन ट्वेल्व के अंदर फाइव डिवीजन है, तो जो पहला डिवीजन है वो सिक्स डिग्री होता है। सो ऑलवेज रिमेंबर वन डिवीजन या one minute is equal to six degree. यहाँ से ट्वेल्व के बाद वन मिनट आए तो सिक्स डिग्री है, और फाइव मिनट हुआ, पाँच मिनट मतलब थर्टी डिग्री। ये ट्वेल्व पे से मिनट की सुई अगर वन पे आ गई तो थर्टी डिग्री हुआ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, याद रखना। लॉजिक से करना है सम्स को। यहाँ जो भी सम्स है मैं पूरा बेसिक बता रहा हूँ। अभी, अभी समझो कि मैंने जैसे बताया सवा बारह बज गए, सवा बारह बज गए, ध्यान से देखो, सवा बारह बज गए, बारह बज के फिफ्टीन मिनट मतलब फिफ्टीन पास्ट ट्वेल्व, इसको ऐसे बोलेंगे। अगर ये घंटे की सुई है, ये ट्वेल्व पे है क्या? नहीं, वो थोड़ा सा आगे चला गया, क्योंकि अगर पूरा ट्वेल्व पे कब रहेगा, जब एग्जैक्ट बारह बजेगा तो अब दोनों भी सुई ट्वेल्व पे रहेगी। देखो एग्जैक्ट बारह बजेगा, एक सेकेंड ना, हाँ, हाँ, देखो अब आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा समझो एक मिनट ना। जब एग्जैक्ट बारह बजेगा तो एक के ऊपर एक सुई आएगी, तो घंटे की सुई भी बारह पे है और मिनट की सुई भी बारह पे, लेकिन मिनट की सुई जैसे जैसे शिफ्ट होती है तो घंटे की सुई भी मूव होती है। अगर मिनट की जो सुई है थ्री पे आ गई, देखो घंटे की सुई भी थोड़ा आगे चली गई, ट्वेल्व पे था थोड़ा सा मूव हो गया, तो कितना मूव हुआ वो सीखना है, कितना मूव हुआ वो सीखना है।
तो यहाँ पर कैसे करेंगे देखो, यहाँ पर मिनट की सुई किधर आई, वन टू थ्री पर आई, ठीक है, तो थ्री पर मिनट की सुई थ्री पर आई, तो घंटे की सुई कितना मूव हुई, तो ये जो थ्री है टोटल डिवीजन कितना है ट्वेल्व, तो three upon twelve into one division में कितना होता है डिग्री, थर्टी डिग्री, याद रखो। घंटे की सुई कितना मूव हुई उसके लिए बता रहा हूँ। अभी मिनट की सुई कितना मूव हो गई, थ्री पे आ गया, so three upon twelve fix into thirty degree हर बार करने का। तो कैसे आएगा देखो, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और फोर से टू टू ज़ा फोर और fifteen by two, fifteen by two मतलब सेवन पॉइंट फाइव डिग्री, ये घंटे की सुई सेवन पॉइंट फाइव डिग्री मूव हुई है। अगर समझो दूसरा पोजीशन लेते हैं, सम, एक बार मैं जो समझा रहा हूँ समझ गए ना, देखो मैं आपको थियोरेटिकल नहीं बता रहा हूँ, प्रैक्टिकल चीज़ बता रहा हूँ। सपोज यहाँ पर है, समझो यहाँ पर है, ओके, यहाँ पर अब ये ट्वेल्व पे से और आगे मूव हो गया, कितना आगे मूव हो गया, सब सपोज ये सेवन पे आ चुका है, समझो, हाँ हाँ चलो ये सेवन पे आ गया, तो ये घंटे की सुई सेवन पे आई है, तो यहाँ से अगर मैं बोलूँगा वन से लेके सेवन के बीच में कितना डिग्री का एंगल है, तो वन से two thirty, thirty sixty, thirty ninety, thirty one twenty, thirty one fifty और वन एटी, वन एटी वन से इसके बीच में वन एटी डिग्री का है, बराबर, thirty, thirty sixty, thirty ninety, thirty one twenty, thirty one fifty, one eighty, और यहाँ पर भी ये एंगल है, ओके, ये यहाँ पर है, तो ये तो मिनट की सुई वन और सेवन के बीच में बता रहा हूँ, लेकिन ये जो घंटे की सुई है वो भी तो शिफ्ट हुई है, तो कितना शिफ्ट हुआ है ट्वेल्व से, तो ये मिनट की सुई डिसाइड करेगी वो कितना शिफ्ट हुआ है। इसके लिए क्या करो, ये सेवन करो, सेवन अपॉन हमेशा ट्वेल्व से डिवाइड करो, ये मिनट की सुई किधर है वो देखो, seven upon twelve into thirty degree करना है, क्योंकि एक मार्क के बीच में थर्टी डिग्री होता है, तो ये हो जाएगा और सिक्स टू ज़ा सिक्स फाइव ज़ा सेवन फाइव ज़ा thirty five upon two, thirty five upon two को करोगे तो सेवनटीन पॉइंट फाइव डिग्री, ठीक है, इस तरह से ये करना है। आओ चलो अभी अगला क्वेश्चन देखते हैं। Ten past eleven, ten past eleven मतलब ग्यारह बज के दस मिनट, ग्यारह बज के दस मिनट कैसे करेंगे देखो, ओके ठीक है, ग्यारह बज के दस मिनट है, मैं यहाँ पर ये सब इरेज करता हूँ। बोर हो रहे क्या आप लोग? ज़्यादा टाइम ले रहा हूँ, एक बार अच्छे से बता देता हूँ ना यार, एक बार अच्छे से बता देता हूँ, हाँ सिर्फ सम करके बताने में क्या है, कुछ नहीं। देखो उफ, अब देखो ग्यारह बज के दस मिनट बोला है ना, थोड़ा सा पीछे लेते हैं, बताते बताते टाइम हो जा रहा है।
ओके चलो ग्यारह बज के दस मिनट। तो एक्चुअल में अभी आर एंड और मिनट एंड के बीच का हमें निकालना है। तो यहाँ पर अगर मैं डेमो करूँ तो ये ट्वेल्व है एंड दिस इज़ इलेवन, एक मिनट है, इलेवन और twelve, this is one and this is two. Okay, ये समझो टेन है और ये समझो थ्री है। तो यहाँ से ग्यारह बज के दस मिनट मतलब दस मिनट मतलब यहाँ पर, और ग्यारह बजे मतलब थोड़ा यहाँ पर, ग्यारह से थोड़ा मूव है। ये एंगल फाइंड करना है कितना है मिनट एंड और आर एंड में के बीच का एंगल कितना है। तो देखो ये जो है ना, ये वन से लेके टू तक, वन से लेके टू तक ये थर्टी डिग्री होगा, टू से लेके अरे ट्वेल्व से लेके वन तक थर्टी डिग्री होगा, और ये पूरा जो है थर्टी डिग्री होगा। यानी थर्टी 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 कितना हो गया नाइन्टी डिग्री। किसके बीच में, इलेवन से लेके टू के बीच में नाइन्टी डिग्री होगा। लेकिन हमारा ये जो कांटा है देखो ये, ये जो आर एंड है वो तो इलेवन पे है नहीं, थोड़ा मूव हो गया है। कितना डिग्री मूव हुआ वो फाइंड करेंगे। उसके लिए क्या करना, तो मिनट एंड किस पे है टू, टू और हमेशा अपॉन ट्वेल्व करना, ट्वेल्व पार्टीशन होते हैं, और इंटू थर्टी डिग्री करना। समझ में आ रहा है, ऐसे करना। तो क्या होगा देखो, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, ओके तो फाइव डिग्री, यानी ये जो ये इलेवन से आर एंड है वो फाइव डिग्री आ गया है। अब ये टोटल कितना है नाइन्टी, अब नाइन्टी में से ये कितना आ गया है इतना, यहाँ से यहाँ तक फाइव डिग्री है, फाइव डिग्री, और टोटल नाइन्टी था तो नाइन्टी में से फाइव डिग्री कम करना पड़ेगा, नाइन्टी माइनस फाइव तो एटी फाइव डिग्री आ गया। तो इसका आंसर क्या है एटी फाइव डिग्री। अब लिखेंगे कैसे वो बताता हूँ। अभी मैंने आपको ये पूरा ओरली बताया कि कैसे करना है, आपने देखा डायरेक्ट 85 डिग्री का एंगल आ चुका है इन दोनों के बीच में, बट लिखेंगे कैसे वो इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आप यहाँ लिख सकते हो, एक ड्राइंग बना सकते हो अच्छे से। यहाँ पर मैं बना देता हूँ एक ड्राइंग, वापस ये मिटा दूंगा अभी। ये ट्वेल्व है और ये इलेवन है, ये वन है, ये टू है और ये थ्री है, टेन नाइन, इस तरह से बना सकते हो ड्राइंग समझने के लिए। अब यहाँ से ग्यारह बज के दस मिनट है, तो समझो यहाँ से ये मिनट एंड है, थोड़ा लंबा रखना और एंड को थोड़ा छोटा रखना। अब ये ग्यारह बज के दस मिनट हो चुके हैं, ओके, इसका मतलब ये जो आर एंड है थोड़ा शिफ्ट हो चुका है, परफेक्ट इलेवन पे नहीं है। तो कैसे करेंगे देखो, angle between, angle between two consecutive, consecutive marks, ऐसे आपको लिखना है कि ये जो ट्वेल्व है और वन है, ट्वेल्व और ये वन है, दोनों के बीच में जो ये एंगल होगा बिटवीन टू कॉन्जिक्यूटिव मार्क्स, जो ये एंगल है वो कितना होता है इस थर्टी डिग्री, ये होता है, ठीक है। सो अब हम यहाँ पर करेंगे ये थर्टी डिग्री होता है। So angle between, angle between, between short में लिख रहा हूँ, बिटवीन इलेवन एंड टू, इलेवन और टू के बीच में यहाँ से पूरा यहाँ तक एंगल, अगर ये इलेवन पे होता तो, तो कितना होता, यहाँ से देखो थर्टी, थर्टी, सिक्सटी और thirty, ninety is equal to three into thirty. देखो ये थ्री मार्क्स है ना, one two three marks, so ninety degree, ये नाइन्टी डिग्री हो गया। फिर ओके, इन अभी ये मिनट की सुई कितना है, 10 minute, the angle between two consecutive marks, यहाँ से हमको लिखना पड़ेगा minute, minute hand will trace, minute hand will trace. ये कौन सा है, ये एंगल मिनट हैंड बना रहा है, जो मिनट हैंड है वो ट्रेस कर रहा है कितना, 90 डिग्री बिटवीन 11 एंड 2। अब ये जो आर एंड है वो कितना मूव हुआ, सो इन 10 मिनट्स। अभी देखो हम लोग का क्वेश्चन क्या था, 10 पास्ट 11 यानी ग्यारह बज के दस मिनट पे, तो ये जो 10 मिनट है यहाँ से 12 से लेके 10, ये जो 10 मिनट है, 10 मिनट ये जब मिनट की सुई यहाँ पर आएगी तो ये आर एंड भी मूव होगा। So in 10 minutes hour end will trace, घंटे की सुई भी ट्रेस करेगी, will trace angle कितना, मैंने क्या बताया कैसे बताया, ये क-, मिनट की सुई 2 पे है तो वो 2 ले लो अपॉन 12 करने का, अपॉन में हमेशा 12 आएगा और इंटू 30 करने का हमेशा, because दो मार्क के बीच में 30 डिग्री का एंगल होता है। सो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सो कितना आया, 5 डिग्री आया। यानी ये जो आर एंड है ये 5 डिग्री ट्रेस कर रहा है। मिनट एंड कितना कर रहा है, मिनट एंड टोटल, अ, ये हर एक बार के बीच में 30 30 60 और यहाँ से अगर पकड़ेंगे तो 90, सो टोटल यहाँ से 90 डिग्री है, बट हमारा जो आर एंड है वो यहाँ तो है नहीं, तो ये आगे निकल गया, कितना कम है, ये 5 डिग्री मूव हो गया, 5 डिग्री। सो अब ये पूरा अगर लेते तो 90 होता था, बट उसमें से 5 माइनस करना पड़ेगा। Therefore angle between, angle between hour end and minute hand, hour end and minute hand is equal to, कैसे करेंगे, ये पूरा 90 है बट ये आर एंड जो है 5 मिनट और आगे चला गया, 5 डिग्री सॉरी 90 डिग्री है और 5 डिग्री आगे चला गया आ घंटे की सुई, तो हम क्या करेंगे 90 degree minus 5 degree this that is 85 degree आ गया। तो ये लिखना आपको अपने टर्म में है, आप गाइड्स वगैरह में देखोगे तो यही चीज़ें बहुत से अलग-अलग तरीके से दी है, टारगेट में, नवनीत में या यूनिक सोल्यूशन में, लंबा चौड़ा सोल्यूशन है। मैंने आपको कोशिश की पहले तो उसका प्रैक्टिकल चीज़ें बताने की और उसको शॉर्ट में किस तरह से आप लिख सकते हो। यहाँ पर आपके लिखने के तरीके पे मार्क्स नहीं है, राइट आंसर लाने पर मार्क्स है, अंडरस्टैंडिंग इंपॉर्टेंट है। अभी ये क्वेश्चन नंबर 14 में सिर्फ पहला क्वेश्चन हुआ, ऐसे और भी क्वेश्चन है, टोटल 6 क्वेश्चन है। चलो इसको कॉपी करो, ये रफ वर्क है मत करना, ये कॉपी करो, मैं अगला बताता हूँ। अब देखो सेकंड क्वेश्चन बिल्कुल उसी तरीके से, मैं ज़्यादा आपको कंफ्यूज करने वाला नहीं हूँ, ईजी तरीके से बता रहा हूँ, समझना इंपॉर्टेंट है, आंसर राइट लाना इंपॉर्टेंट है। ट्वेंटी पास्ट सेवन, इसका मतलब क्या होता है, पास्ट मतलब क्या, पास्ट सेवन मतलब सात बज के चले गए और बीस मिनट हो गया, सेवन ट्वेंटी हो रहा है मतलब, ओके, सात बज के बीस मिनट। अब आप एक घड़ी इस तरह से बना दो, ओके। अब मुझे एक्चुअल में घड़ी दिखाने की जरूरत नहीं, आप समझो कि यहाँ पर 12 1 2 3, देखो यहाँ पर 6, यहाँ पर 9, इस अंदाज से करो, 4 5 7 8 9 10 11, तो ये घड़ी हो गई है। सात बज के बीस मिनट है मतलब क्या, यहाँ से बीस मिनट मतलब ट्वेंटी मिनट्स मतलब हमारा जो मिनट एंड है वो 4 पर है, और सात बज के चले गए तो देखो एग्जैक्ट सात बजते तो 7 पे होता है, बट बीस मिनट हो गए तो ये जो आर एंड है थोड़ा सा आगे चला आया, समझ में आया।
ओके, सो अब क्या होगा देखो, अब इन दोनों के बीच का एंगल कितना, सीधी सी बात, सीधी बात एकदम डायरेक्ट अगर देखेंगे तो देखो ये यहाँ से यहाँ दो मार्क के बीच में thirty degree, thirty degree, thirty degree, okay, कितना हो गया टोटल, यहाँ से यहाँ thirty, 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 ninety degree, इतना नाइन्टी हो गया। अब ये सेवन तक जो है ना, अगर ये आर एंड सेवन पे होता है यहाँ से तो नाइन्टी डिग्री था, बट इसको क्रॉस कर गया है और आगे गया है, इसमें थोड़ा प्लस हो गया है, एंगल जो है नाइन्टी डिग्री से थोड़ा ज़्यादा हो गया है। कितना ज़्यादा हुआ है, तो ये आर एंड ने कितना ट्रेस किया, तो angle traced by R end कैसे निकालोगे, मैंने क्या सिखाया, ये फोर है, फोर, फोर पे मिनट एंड कहाँ पर है फोर, तो हमेशा अपॉन ट्वेल्व करना और हमेशा इंटू थर्टी करना, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और थ्री टेन ज़ा, तो ये टेन डिग्री, मतलब ये आर एंड है ना वही सेवन के बाद टेन डिग्री मूव हो गया है। ये आर एंड जो है वो सेवन पे रहता तो ठीक था, बट यहाँ सेवन से कितना डिग्री आगे गया, टेन डिग्री। अच्छा देखो यहाँ से यहाँ कितना था नाइन्टी डिग्री, और आर एंड थोड़ा आगे गया है तो ten degree, ninety plus ten hundred degree, तो इसमें इन दोनों के बीच का एंगल हंड्रेड डिग्री बस। इसके पहले माइनस क्यों किया जाता, आप बोलोगे कि कभी माइनस करो कभी प्लस करो, देखो ना यहाँ पर इन ये सेवन पे होना चाहिए था तो नाइन्टी होता, मैं ये आगे चला गया, समझ में आ रहा है। तो इस तरह से करना है। अब लिखने का काम कैसे करोगे, सो आप लिखोगे कि, अ, minute, minute hand traces thirty degree angle between two consecutive marks, consecutive marks. ये लिखने का तरीका सीख लो एक बार कि जो मिनट हैंड है दो, यहाँ थ्री से फोर पे आएगा तो थर्टी डिग्री, फोर से फाइव पे आएगा तो थर्टी डिग्री होता है। Therefore angle between, angle traced by minute hand, angle traced by minute hand. अच्छे से आप क्रिएटिविटी लिखो, अपने आप से बना के लिखो, चलेगा, कोई ज़रूरी नहीं कि ऐसी ही लाइन होनी चाहिए। Angle traced by minute hand between, between कहाँ से, फोर से लेके सेवन, फोर एंड सेवन मार्क, जो फोर का निशान है और सेवन का निशान है, तो यहाँ से वन टू थ्री, यानी देखो थर्टी थर्टी थर्टी, तो नाइन्टी डिग्री इज नाइन्टी डिग्री। ओके, तो ये मिनट हैंड ने नाइन्टी डिग्री ट्रेस कर लिया। अब ये जो आर एंड वो कितना ट्रेस करता है, angle traced by, angle traced by R end in कितना मिनट्स है, मिनट हैंड, मिनट कितना है ट्वेंटी, ट्वेंटी पास सेवन, इन ट्वेंटी मिनट्स, बीस मिनट में। तो कैसे निकालोगे, तो ये बीस मिनट में तो है कौन से निशान पे, फोर, तो फोर करना हमेशा अपॉन ट्वेल्व करना, हमेशा अपॉन में ट्वेल्व रहेगा, और ये मिनट की सुई जिस निशान पे वो ऊपर रखना, और हमेशा इंटू थर्टी करना, बिकॉज दो मार्क के बीच में थर्टी डिग्री। तो ये तरीका है कि और एंड कितना मूव हो रहा है। फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा थ्री, टेन ज़ा, सो टेन डिग्री। अब देखो ये टेन डिग्री ना, यहाँ से यहाँ नाइन्टी था, यहाँ से यहाँ नाइन्टी था, यहाँ से यहाँ, और ये इससे आगे निकल गया टेन डिग्री, तो टोटल एंगल दोनों के बीच में क्या हुआ hundred. Therefore angle between, angle between R end and minute hand Is equal to 90, ये 90 ये जो ऊपर आया था plus 10, 90 degree plus 10 degree is equal to 100 degree. इस तरह से करना है। अब आगे के जो क्वेश्चंस है टोटल 6, उसमें मैं लिख के नहीं देने वाला हूँ, डायरेक्ट मैं आपको लॉजिक से आंसर बताने वाला हूँ और आपको लिखना जो खुद से है, ठीक है। चलो इसको कॉपी करो, आगे देखते हैं। आगे के क्वेश्चन देखते हैं फोर्टीन्थ में 3 और 4। क्या है देखो यहाँ पर 35 पास्ट 1, पास्ट 1 मतलब एक बज के 35 मिनट, तो एक घड़ी बना लिया मैंने यहाँ पर। अब यहाँ पर एक बज के गया है और 35 मिनट हो गए, एक बज के पैंतीस मिनट हो गए, एक वाजून पस्तीस मिनिट झाले। तर कसं करायचं बघा, एक बज के पैंतीस मिनट, पैंतीस मिनट मतलब जो मिनट की सुई है वो 7 पे होगा, 35 मिनट्स मालूम है ना, एक बज के तीस मिनट मतलब यहाँ पर होता है। एंड, अ, ये क्या है, एक मिनट, हाँ मिनट एंड, यहाँ से समझो ये मिनट एंड है, 35 मिनट्स 7 पर ही है, यहाँ पर जो 7 है उस पोजीशन पर है और एक बज के गया है तो एक जो आर एंड है वो 1 पे होगा क्या, नहीं, वो थोड़ा सा आगे आ गया है आर एंड, ठीक है। अभी इसके बीच का एंगल कैसे निकालेंगे, देखो यहाँ से यहाँ अगर करते हो तो ये 30 डिग्री होता है, दो मार्क के बीच में 30, देन 60, ये 30 30, ये 30 30 30, और यहाँ पर भी अगर लेते हैं पूरा तो 30। सो टोटल कितना होगा 30 30, देखो 1 2 3 4 5 6, 3 6 ज़ा 80, 180 डिग्री होगा। यहाँ 7 से 1 के बीच का जो है 180 डिग्री, बट एग्जैक्टली ये जो आर एंड है 1 पे है क्या, नहीं, वो मूव हो चुका है। अब आर एंड ने कितना ट्रेस किया वो देखना पड़ेगा, angle traced by R end, और वो माइनस करना पड़ेगा क्योंकि हमने यहाँ तक लिया ना, बट एक्चुअल में ये इस पोजीशन पर नहीं है, ये पोजीशन नहीं है, ये मूव हो चुका है, इतना कम हो चुका है, तो ये निकालेंगे। आर एंड का कैसे करते हैं, ये 7 पे है, याद करो ये 7 पे है, मिनट की, मिनट की सुई कहाँ पर है 7, उसको डिवाइड करो 12 से और इंटू हमेशा 30 से करना, ये ट्रिक है ना मिनट एंड के लिए। ओके, आर एंड के ट्रेसिंग के लिए ये ट्रिक है, मिनट एंड का तो 30 30 कर दें। कैसे करोगे, सिक्स टू ज़ा सिक्स फाइव ज़ा सेवन फाइव ज़ा thirty five upon two, thirty five upon two अगर करते हो तो क्या आएगा 17.5, ऐसे आता है, क्या आया 17.5 डिग्री। सो इतना जो ये आर एंड है उसने ट्रेस किया है 17.5 डिग्री। सो मिनट एंड ने यहाँ से 7 और 1 के बीच में जो एंगल है 180 डिग्री, बट उसके अंदर से इतना एंगल कम हो गया, ये कितना है 17.5, माइनस कर दो तो कैसे आएगा, देखो ये one eighty point zero zero point zero, तो जी-, इसको अगर करते हैं तो अब इसको माइनस करो, कैसे करोगे, देखो ये 180 है, इसके अंदर पॉइंट नहीं है तो पॉइंट दे दो, ये 17.5 है, माइनस करो, 10 में से 5 गया 5 पॉइंट, 9 में से 7 गया 2, 7 में से 1 गया 6, ये 1 का 1, इतना डिग्री। सो कितना है 162.5 डिग्री। अब एक्चुअल में ये क्या है 162 डिग्री और 0.5 डिग्री, देखो 1 डिग्री होता है, 1 का आधा 0.5 डिग्री होता है, तो 0.5 को हम हाफ डिग्री भी लिख सकते हैं। सो 0.5 मतलब हाफ डिग्री है, ओके, 162 डिग्री। ये कंसेप्ट बताता हूँ आपको, पहले भी बताया मैंने, 1 डिग्री में 60 मिनट्स होते हैं एंड 1 मिनट के अंदर 60 सेकेंड्स होते हैं। सेकेंड्स को डबल डैश करते हैं, मिनट को सिंगल डैश करते हैं। सो अगर 1 डिग्री में 60 मिनट्स होते हैं तो 1 का आधा किया, आधा डिग्री, तो कितना होगा, 60 का आधा 30 मिनट्स। तो ये हाफ डिग्री में 30 मिनट्स होते हैं। तो ये एंगल कितना आ गया, ये वाला जो एंगल है 162 डिग्री 30 मिनट्स, इस तरह से आ गया। जैसे कि देखो 1 मीटर होता है, फिर उससे छोटा सेंटीमीटर होता है, है ना, वैसे ही डिग्री से छोटा मिनट होता है, मिनट से छोटा सेकंड होता है। आओ चलो लास्ट के दो क्वेश्चन देख लेते हैं। 14 के अंदर find the angle between hour and and minute and in a clock at 2:20। अब डायरेक्ट ऐसे लिख के दिया टाइम। सो हमेशा की तरह एक घड़ी बना लो। ओके, 12 3, पहले ये, ये जो है ना पर वर्टिकल पोजीशन और हॉरिजॉन्टल पोजीशन के टाइम लिख लो। 1 2 4 5 7 8 10 11। चलो अब क्या है, दो बज के बीस मिनट यानी टू, टू ट्वेंटी। तो कैसे होगा देखो, आर एंड वो 2 पर है, ओके, और 20 मतलब क्या होता है, 4 पर रहेगा तो 20 मिनट्स मिनट एंड। लेकिन जब ये 20 मिनट्स होते हैं तो आर एंड जो है ये 2 से थोड़ा सा आगे निकल आएगा इस तरह से, थोड़ा एग्जैक्ट 2 पे नहीं है, 2 पे होना चाहिए बट थोड़ा आगे आ चुका है। सो अब क्या करेंगे देखो, डायरेक्ट बताता हूँ आपको। देखो ये सॉल्यूशन वगैरह देखोगे तो बहुत टफ लगेगा, मैं इजी करके दे रहा हूँ। देखो यहाँ से यहाँ 30 डिग्री हो गया और यहाँ से यहाँ 30 डिग्री हो गया, मतलब टोटल कितना हो गया, यहाँ से यहाँ 30 30, देखो ये 30 डिग्री 30 डिग्री, टोटल 60 डिग्री हो गया। अभी आप एक्सपर्ट हो गए होगे अगर आपको पहले का समझा होगा तो ये 60 डिग्री, बट ये आर एंड तो मूव हो गया ना नीचे, ये एक्चुअल में अगर यहाँ रहता 2 पे तो ठीक था, ये इतना नीचे आ गया तो ये कितना नीचे आया, तो आर एंड कितना ट्रेस किया एंगल, तो कैसे करोगे, तो ये जो मिनट की सुई कहाँ पर है, 4, 4, मिनट की सुई कहाँ पर है, 4। तो हमेशा क्या सीखा मैंने, अपॉन 12 करो इंटू 30 करो हमेशा। सो 4 थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री टेन ज़ा, सो टेन वन ज़ा टेन। सो ये आर एंड ने कितना ट्रेस किया है, 10 डिग्री वो आगे आ चुका है। और यहाँ 2 से लेके 4 तक के बीच में 60 डिग्री का एंगल है, 60 डिग्री का एंगल है, और लेकिन ये 60 डिग्री में से ही 10 डिग्री का जो है ये आर एंड नीचे आ गया है, तो माइनस टेन, तो आ गया 50 degree. So answer is 50 degree. बस लिखना कैसे है, पहले दो क्वेश्चन में जैसे मैंने सिखाया वैसे करना। अभी वापस से देखो दस बज के दस मिनट, एक घड़ी बना दो अच्छे से। ओके, 12 6 3 9 10 11 1 2 4 5 7 8, कितना टाइम गया देखो फटफट हो गया। दस बज के दस मिनट, तो देखो दस बज के टेन मिनट्स हो गए, तो जो मिनट एंड है वो 10 पर है, बट जो आर एंड है वो 10 से थोड़ा सा आगे जाएगा, इस तरह से थोड़ा सा आगे जाएगा। अब देखो फटाफट इन दोनों के बीच का एंगल फाइंड करना है, तो यहाँ से देखो, यहाँ से ये 1 2 3 4, 4 पार्टीशन है, 4 पार्टीशन, यानी ये 30 डिग्री, 30 60, 30 90, 30 120, 120 डिग्री इस मिनट ये 2 और 10 जो मार्क है उसके बीच का जो एंगल है 120 डिग्री। लेकिन यहाँ तक अगर होता तो 120 है। 10 और 2 के बीच में हमारा जो आर एंड है थोड़ा सा मूव हो गया है। ये कितना मूव हो गया कैसे फाइंड करोगे? तो देखो मिनट एंड कहाँ पर है, 2 पर। सो 2 अपॉन हमेशा की तरह 12 करो इंटू 30 करो। सो 2 सिक्स ज़ा सिक्स फाइव ज़ा यानी 5 डिग्री। सो ये जो एंगल है 5 डिग्री है। देखो यहाँ से यहाँ पूरा 120 डिग्री है, लेकिन उसमें से 5 डिग्री मूव हो गया तो माइनस करेंगे 5 डिग्री। सो आपको मिल गया 115 डिग्री। तो इन दो इसके बीच में ये 115 डिग्री आ गया और यहाँ क्या आया था, 50 डिग्री आया था। ऐसे फाइंड करते हैं। लिखना कैसे है, पहले दूसरे क्वेश्चन में जैसे मैंने बताया वैसे लिखना है, फाइंड आउट करना इंपॉर्टेंट है। तो इसके साथ ही ये 1.1 जो है फिनिश हुआ। सो स्टूडेंट्स थोड़ा सा ट्रिकी था ये घड़ी वाले सारे सम जो क्लॉक के थे। अब मैंने जो ट्रिक बताया अगर आपको समझ में आया होगा तो आप कोई भी टाइम स्लॉट अगर मिल जाए तो आप उसकी वैल्यू निकाल पाओगे। दो जो आर एंड और मिनट एंड होते हैं उसके बीच का एंगल आपको आ जाएगा। इसके साथ ही ये जो एक्सरसाइज 1.1 है फिनिश हुआ। ये जो चैप्टर है ये बहुत छोटा ही चैप्टर है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। 1.1 में इतने क्वेश्चन नंबर 14 थे, उसमें 13 14 में भी सब क्वेश्चन थे। 1.2 तो छोटा सा है, फटाफट हो जाएगा, थोड़ा वर्डिंग के समय, लेकिन मैं इजीली सॉल्व करके आपको बता दूंगा कि किस तरह से करना चाहिए। तो एंगल एंड मेजरमेंट जल्दी से इसको हम ख़त्म करेंगे। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना, वीडियो पसंद आए तो लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक्सरसाइज 1.2 के साथ।